नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे मुहम्मद गोरी की जीवनी या बायोग्राफी के बारे में। हम लोग मध्यकालीन भारत के इतिहास में जितने भी शासक हुए, सुल्तान हुए, उन सब की बायोग्राफी को एक एक करके हम अपने लेक्चर में कवर कर रहे हैं। इससे पहले हमने महमूद गजनवी की बायोग्राफी को कवर किया था। आज हम लोग मुहम्मद गोरी की जीवनी की कवर करेंगे। मुहम्मद गोरी का वास्तविक नाम शिहाबुद्दीन मुहम्मद गोरी था, ठीक है। यह चूंकि गोर प्रांत का रहने वाला था, गोर प्रांत अफगानिस्तान में पड़ता है, तो इसलिए जो है इसके नाम के आगे गोरी लगाया जाता है, ठीक है। जैसे गजनी, जो मोहम्मद गजनी था वो अफगानिस्तान के गजनी प्रांत का शासक था, इसलिए उसके नाम के आगे गजनी लगाया जाता है। उसी तरह से गोरी जो है, मुहम्मद गोरी, वो गोर प्रांत का रहने वाला था अफगानिस्तान के, इसलिए इसके नाम के आगे गोरी लगाया जाता है, मुहम्मद गोरी। इसका वास्तविक नाम असल में शिहाबुद्दीन मुहम्मद गोरी था, कहीं कहीं इसका नाम मैजुद्दीन मुहम्मद गोरी भी मिलता है। तो इसकी बायोग्राफी को कवर करने से पहले हम लोग थोड़ा गोरी साम्राज्य के बारे में जान लेते हैं, इसके उदय के बारे में। तो यहाँ पे देख रहे हैं, तो ये वाला जो क्षेत्र देख रहे हैं, ये वाला क्षेत्र कहलाता है सेंट्रल एशिया, जिसमें अफगानिस्तान से लेकर कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ये सब क्षेत्र आते हैं। यह सब क्षेत्र जो है वो काफ़ी अशांत क्षेत्र था उन दिनों मध्यकालीन इतिहास में। ये सब काफ़ी यहाँ पे छोटे बड़े बहुत से कबीले जनजाति के लोग रहते थे, जो आपस में ही लड़ने और मरने मारने में ही व्यस्त रहते थे। तो उन दिनों जो है यहाँ पे अफगानिस्तान और ईरान वाले क्षेत्र में मुख्यतः जो है तीन बड़े साम्राज्य थे। एक था गजनी साम्राज्य, जो जिसके शासक मोहम्मद गजनी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था, उसकी मैंने एक अलग से लेक्चर उसकी बायोग्राफी में कवर कर दी है। उसके बाद में यहाँ पे दूसरा एक था गोर साम्राज्य, जो बारहवीं शताब्दी यानी मध्यकालीन समय में इसका भी उदय जो है वो काफ़ी तेज़ी से हो रहा था, काफ़ी तेज़ी से वह ताकतवर साम्राज्य का गठन हो रहा था। और तीसरा यहाँ पे ईरान की तरफ एक था ख्वारिज्म शासक, ठीक है। तो ख्वारिज्म शाह राजा हुआ करता था, इसलिए जो ख्वारिज्म साम्राज्य कहलाता। तो उन दिनों जो है यहाँ पे अफगानिस्तान ईरान वाले क्षेत्र में तीन मुख्यतः जो थे वो बड़े साम्राज्य थे। तो गोरी शासक उन दिनों जो है अलाउद्दीन हुसैन शाह हुआ करता था, गोर प्रांत का शासक, जो मुहम्मद गोरी का चाचा हुआ करता था, अंकल हुआ करता था मुहम्मद गोरी का। तो अलाउद्दीन हुसैन शाह एक ताकतवर साम्राज्य का गठन कर रहा था, यह काफ़ी ताकतवर साम्राज्य था। तो इससे जो है गजनी साम्राज्य का जो शासक था बहराम शाह, उसको खतरा महसूस हो रहा था इसके बढ़ते वर्चस्व से। तो इसने जो है अलाउद्दीन हुसैन शाह पे आक्रमण करवाया, हमला करवाया, लेकिन इसमें अलाउद्दीन शाह हुसैन शाह बच गया और इसका भाई जो है अलाउद्दीन हुसैन शाह का भाई वह मारा गया। इसके बाद जो है सुल्तान अलाउद्दीन हुसैन शाह ने गजनी शहर पे आक्रमण किया और पूरे गजनी शहर को तहस नहस कर दिया और उसके बाद जो है उसने पूरे गजनी शहर में आग लगवा दिया था। इसलिए जो है इतिहास में अलाउद्दीन हुसैन शाह को वर्ल्ड बर्नर या फिर विश्व बर्नर या विश्व को जलाने वाला के खिताब से भी नवाजा जाता है। इसके एक उपनाम दिया जाता है विश्व को जलाने वाला या फिर वर्ल्ड बर्नर। और यह जो है गजनी साम्राज्य का यहीं पे अलाउद्दीन हुसैन शाह अंत कर देता है। इस तरह से जो है गजनी साम्राज्य का अंत हो जाता है और गोर साम्राज्य जो है एक ताकतवर साम्राज्य के रूप में उभरता है।
अब जान लेते हैं हम लोग मोहम्मद गजनी के बारे में। तो मोहम्मद गजनी का जन्म जो है अफगानिस्तान के गौर प्रांत में हुआ था। यहाँ पे ये रहा अफगानिस्तान और यहीं पे ये रहा गौर प्रांत। तो इसी गौर प्रांत में जो है ग्यारह सौ चौवालीस ईस्वी में मुहम्मद गोरी का जन्म हुआ था। मुहम्मद गोरी के पिता का नाम बहा अल-दीन शाम हुआ करता था। मुहम्मद गोरी का वास्तविक नाम मैजुद्दीन मोहम्मद या फिर शियाबुद्दीन मुहम्मद गोरी हुआ करता था। मुहम्मद गोरी दो भाई था, इसके बड़े भाई का नाम गियासुद्दीन मुहम्मद गोरी हुआ करता था। मुहम्मद गोरी का प्रारंभिक जीवन काफी कठिनाइयों में बीता। इसके पिता की मृत्यु ग्यारह सौ उनचास ईस्वी में हो गई। इसके पिता की मृत्यु के बाद में इसके जो चाचा थे अलाउद्दीन हुसैन शाह, इन्होंने दोनों भाइयों को, मुहम्मद गोरी और उसके बड़े भाई को, दोनों को गर्जिस्तान के किले में कैद कर दिया ताकि ये भविष्य में जो है ये राजगद्दी के लिए ये अपने आप को प्रतिद्वंदी न वहां पे रख सके, ठीक है। और जो राजा बने अलाउद्दीन हुसैन शाह के बाद में उनका पुत्र बने। तो सुल्तान अलाउद्दीन, लेकिन जो है इन्होंने कैद तो कर दिया, लेकिन सुल्तान अलाउद्दीन हुसैन शाह की मृत्यु ग्यारह सौ इकसठ ईस्वी में हो जाती है और इनकी मृत्यु के बाद जो है इनका पुत्र राजा बनता है, शासक बनता है सुल्तान सैफुद्दीन। तो सुल्तान सैफुद्दीन जो है वो मुहम्मद गोरी और उसके बड़े भाई दोनों को रिहा कर देता है। ग्यारह सौ तिरसठ ईस्वी में सुल्तान अलाउद्दीन का बेटा जो है सुल्तान सैफुद्दीन, यह सेलजाक तुर्क, जो वहीं सेंट्रल एशिया में ही एक जनजाति हुआ करती थी सेलजाक तुर्क, तो इनसे जो है लड़ाई करते हुए सुल्तान सैफुद्दीन मारा जाता है। इसके बाद जो है गोर प्रांत का जो राजा है वह मुहम्मद गोरी का बड़ा भाई गियासुद्दीन गोरी सुल्तान बनता है। मुहम्मद गोरी अपने भाई के शासक बनने का समर्थन करता है और मुहम्मद गोरी जो है वो अपने भाई के प्रति हमेशा से ही वफादार था। अब प्रश्न यह उठता है कि यह लोग अफगानिस्तान में गोर प्रांत के जब ये राजा बन ही चुका था, एक ताकतवर साम्राज्य का गठन हो ही चुका था, तो इसने भारत पर आक्रमण क्यों किया? तो देखिए, मुहम्मद गोरी और उसका बड़ा भाई दोनों जो है अपने इस गोर साम्राज्य का और बहुत ज़्यादा विस्तार करना चाहते थे, ठीक है। लेकिन इस तरफ ये सेंट्रल एशिया की तरफ जो है कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान वाले क्षेत्र में ये जाना नहीं चाहते थे, क्योंकि वहाँ पे पहले से ही जो बहुत आसान क्षेत्र था, वहाँ पे पहले से ही बहुत से छोटे बड़े कबीले आपस में ही लड़ते और मरते मारते रहते थे। इसलिए जो है इसने ईरान, इराक वाले क्षेत्र की तरफ जो है अपना पैर पसारना चाहा, अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाहा। लेकिन वहाँ पे जो है पहले से ही ख्वारिज्म शाह जो था, वो ख्वारिज्म साम्राज्य का जो शासक था, उसने जो है इस खोरासान प्रांत पे दोनों के बीच में युद्ध होता है, मुहम्मद गोरी की सेना और ख्वारिज्म शाह के सेना, इन दोनों के बीच जो है यहाँ पे ये जो क्षेत्र देख रहे हैं यही कहलाता है खोरासान प्रांत, जो वर्तमान में ईरान में पड़ता है। इस खोरासान प्रांत के पास जो है इन दोनों के बीच युद्ध होता है। इसमें मुहम्मद गोरी की सेना हार जाती है और इस तरह से जो है अब जो है यह इस तरफ ईरान वाले क्षेत्र के तरफ भी अपने साम्राज्य का विस्तार नहीं कर सकता था, सेंट्रल एशिया की तरफ ये अपने साम्राज्य का विस्तार नहीं कर सकता था। तो अब बच गया जो इसके पास वह ये वाला क्षेत्र बच गया, वर्तमान का जो पाकिस्तान है और भारत है।
ये वाला क्षेत्र बच गया। तो इसलिए जो है यह भारत पे आक्रमण करने के लिए निकलता है। ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में यहाँ पे गोमल दर्रा पड़ता है अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में। तो इसी गोमल दर्रा के रास्ते से होते हुए वह मुल्तान पे आक्रमण करता है। उसके बाद में उच्च शरीफ एक क्षेत्र पड़ता है पाकिस्तान में भी, वहां पे भी आक्रमण करता है और इन दोनों जगहों को जीत लेता है मुहम्मद गोरी। इसके बाद जो है मुहम्मद गोरी जो है वो गुजरात की तरफ अपना रुख करता है। दरअसल गुजरात से महमूद गजनी ने बहुत सारा धन लूटा था, इसी चाह में जो है मुहम्मद गोरी भी गुजरात की तरफ अपना रुख करता है। और गुजरात जाते वक्त जो है रास्ते में राजस्थान के समीप जो है माउंट माउंट आबू पर्वत के समीप उसकी भिड़ंत होती है सोलंकी शासक मूल राज द्वितीय से। और इसे जो है जहाँ पे ये भिड़ंत होती है वह जगह था कसाद्रा या फिर उसे कयाद्रा भी कहते हैं। इसीलिए जो है इन दोनों के जहाँ लड़ाई हुई थी उसे कसाद्रा या कयाद्रा का युद्ध कहते हैं। इस युद्ध में मुहम्मद गोरी की पराजय होती है। सोलंकी मूल राज द्वितीय जो चालुक्य शासक या फिर सोलंकी शासक जो मूल राज द्वितीय है उसके हाथ है मुहम्मद गोरी की पराजय होती है। और जिस रास्ते से मुहम्मद गोरी भारत में आया था उसी रास्ते से वापस भाग जाता है और भाग करके वापस गजनी चला जाता है। ठीक है, इसके बाद में जो है मुहम्मद गोरी जो है वह एक काफ़ी समझदार शासक था, वह हार मानने वालों में से नहीं था। तो इसलिए जो है वह इस पे विश्लेषण करता है कि आखिर उसने कहाँ गलती की, कैसे वो हारा। इसलिए जो है वह अपनी रणनीति में थोड़ी सी बदलाव करता है और ग्यारह सौ उनासी ईस्वी में फिर से वह भारत की तरफ रुख करता है और ग्यारह सौ उनासी ईस्वी में वह पेशावर को जीतता है। वो वर्तमान में पाकिस्तान में है, पहले तो ये सभी जो है भारत के हिस्सा ही हुआ करते थे। तो ग्यारह सौ उनासी ईस्वी में वो पेशावर को जीतता है, यहाँ पे देखेंगे तो ये रहा पेशावर वाला क्षेत्र। ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी में वो लाहौर को जीतता है, यहाँ पे है लाहौर। और ग्यारह सौ बिरासी ईस्वी में वह सिंध को जीतता है, यहाँ पे रहा ये सिंध। इसके बाद में ग्यारह सौ नब्बे ईस्वी में वह आगे बढ़ते हुए भटिंडा पहुंचता है, जो वर्तमान पंजाब में है, यहाँ पहुंचता है। और वह भटिंडा क्षेत्र जो है उन दिनों सम्राट पृथ्वीराज चौहान के अंतर्गत, पृथ्वीराज चौहान के राज्य क्षेत्र के अंतर्गत आता था। और पृथ्वीराज चौहान ने अपने जो उनके जो सेवक थे या फिर उनके भाई भी कहलाते हैं गोविंद राय, तो गोविंद राय के नेतृत्व में अपनी सेना को भेजते हैं पृथ्वीराज चौहान। और यहाँ पे जो है दोनों सेनाओं की भिड़ंत होती है तराइन, वर्तमान में जो हरियाणा में पड़ता है करनाल के समीप तराइन। तो यहीं पे ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में दोनों सेनाओं ये मुहम्मद गोरी की सेना और पृथ्वीराज चौहान ने जो गोविंद राय को भेजा था, इन दोनों सेनाओं के बीच में जो है यहाँ पे तराइन के समीप भिड़ंत होती है ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, जिसे तराइन का युद्ध नाम दिया जाता है। इसमें जो है गोविंद राय बड़े ही बहादुरी से लड़ते हैं और किसी तरह से जो है मुहम्मद गोरी जो है इसमें पराजय होता है और अपनी जान बचा करके किसी तरह यहाँ से भाग जाता है और भाग करके वापस गजनी चला जाता है।
लेकिन मुहम्मद गोरी, जैसा कि मैंने कहा, वो हार मानने वाला था नहीं, तो वो जो है इस हार का बदला लेने के लिए ठान लेता है और ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में वह लगभग एक लाख तीस हजार सैनिकों को फिर से इकट्ठा करता है। और उसके बाद में यहाँ पे उसने जो एक यह काम किया था कि उसने इस बार जो है उसके सैनिकों को उसने अपने स्टील के बने हुए कोट, स्टील के बने हुए जो कवच थे वह पहनाया था, ताकि इस पे जो तीर है और खास तीर और तलवार ये दोनों जो है उस पर बेअसर हो सके, ठीक है। और इस तरह से जो है वो अपनी सेना लेकर चलता है। जब पृथ्वीराज चौहान को इस बात की खबर लगती है कि फिर से मुहम्मद गोरी अपनी सेना को लेकर निकल पड़ा है और इस बार जो है वो काफ़ी आधुनिक किस्म के हथियारों के साथ और उसके सैनिक जो है वो स्टील के कवच से लैस है, तो वो आसपास के भारतीय राजाओं से मदद मांगता है, लेकिन उसे किसी तरह की कोई मदद नहीं मिलती है। उल्टा जो है मुहम्मद गोरी को जो है जयचंद का साथ मिलता है। अब ये जयचंद कौन था? तो इतिहास में किस्सा है कि जयचंद की पुत्री से पृथ्वीराज चौहान जो है वो प्रेम किया करते थे और शादी के मंडप से जो है संयोगिता जो जयचंद की पुत्री थी उसको पृथ्वीराज चौहान जो है उठा लिए हुए थे और दोनों प्रेम करते थे, दोनों ने शादी कर ली थी। तो इसलिए जो है जयचंद जो है वो पृथ्वीराज चौहान से नाराज था, इसलिए जो है वो मुहम्मद गोरी से जाकर के मिल जाता है। अब ऐसा नहीं है कि जयचंद की सेना मुहम्मद गोरी की तरफ से लड़ती है, बिल्कुल भी नहीं। मोहम्मद जयचंद जो है वो मुहम्मद गोरी की कुछ ऐसी सूचनाएं देता है, कुछ ऐसी खुफिया जानकारी देता है जिस कारण जो है वो मुहम्मद गोरी इस युद्ध में जीत जाता है। अब वो क्या सूचनाएं थी? तो जयचंद जो है मुहम्मद गोरी को यह बताता है कि पृथ्वीराज चौहान की सेना या फिर ज़्यादातर जो भारतीय सेना है वो सिर्फ जो है वो दिन के वक्त ही लड़ती है, वो रात के वक्त युद्ध नहीं लड़ती है। एक तो यह जानकारी देता है। दूसरा यह जानकारी देता है कि वो आमने सामने की लड़ाई में पृथ्वीराज चौहान के सैनिकों को कभी भी मुहम्मद गोरी नहीं हरा सकता है, इसलिए जो है उसे चारों तरफ से जो है पृथ्वीराज चौहान की सेना को अब घेर करके उस पर आक्रमण करना होगा और वो चारों किस रास्ते से वो चारों तरफ से घेरेंगे वह रास्ता भी जो है जयचंद मुहम्मद गोरी को बताता है। और इस तरह से जो है मुहम्मद गोरी अपने सैनिकों को पांच छोट पांच अलग अलग टुकड़ियों में बांट देता है और रात के अंधेरे में मुहम्मद गोरी की सेना जो है पृथ्वीराज चौहान के सैनिकों पर चारों तरफ से हमला करती है, जिसे तराइन का द्वितीय युद्ध कहा जाता है। और इसमें पृथ्वीराज चौहान को संभलने का मौका भी नहीं मिलता है और इस तरह से जो है पृथ्वीराज चौहान की हार होती है और मुहम्मद गोरी जो है इस युद्ध में जीत जाता है। अब तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद पृथ्वीराज चौहान का क्या हुआ, इसके विषय में इतिहासकारों का अलग अलग मत है। मैंने लगभग आठ इतिहासकारों की मध्यकालीन इतिहास की किताबें पढ़ी हैं, उसके आधार पे जो तीन जो सबसे प्रमाणिक चीज़ें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ कि तराइन के युद्ध के द्वितीय युद्ध के बाद पृथ्वीराज चौहान का क्या हुआ। तो पहला जो इतिहास कुछ इतिहासकारों का मानना यह है कि इस युद्ध के बाद जो है तुरंत ही पृथ्वीराज चौहान को पकड़ करके और मुहम्मद गोरी के द्वारा उसकी हत्या कर दी जाती है।
दूसरे कुछ इतिहासकार यह मानते हैं कि पृथ्वीराज चौहान ने मुहम्मद गोरी की अधीनता स्वीकार कर ली थी और पृथ्वीराज चौहान को मुहम्मद गोरी ने जिंदा उस वक्त छोड़ दिया, लेकिन मुहम्मद गोरी जो है वो पृथ्वीराज चौहान को हमेशा अपने शत्रु के रूप में ही देखता था, अपने प्रतिद्वंदी के रूप में ही देखता था। इसलिए जो है षड्यंत्र रच के मुहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान की कुछ दिनों बाद जो है हत्या करवा दी। तीसरा किस्सा यह है कि मुहम्मद गोरी पृथ्वीराज चौहान को पकड़ करके और उसे अपने साथ ले गया हुआ था अफगानिस्तान। तो यह जो है ये तीन किस्सा जो है वो पृथ्वीराज चौहान के विषय में है कि आखिर तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद पृथ्वीराज चौहान के साथ क्या हुआ। तो इस विषय में यह तीन किस्सा है। इसमें जो सबसे प्रमाणिक किस्सा जो है, जो सबसे प्रमाणिक है और जिसे ज़्यादातर इतिहासकार जो मानते हैं वो यही मानते हैं कि पृथ्वीराज चौहान ने मुहम्मद गोरी की अधीनता स्वीकार कर ली थी, लेकिन कुछ दिनों बाद जो है मुहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान की हत्या करवा दी। तो यह है पृथ्वीराज चौहान से संबंधित कुछ फैक्ट जिसे आप लोगों को जानना चाहिए कि तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद आखिर पृथ्वीराज चौहान के साथ क्या हुआ। ठीक है, इसके बाद में जो है वह मुहम्मद गोरी दिल्ली, अजमेर, सिरसा, हरियाणा और पटियाला पे, पटियाला के क्षेत्रों पे अधिकार कर लेता है। यहाँ पे देखेंगे तो इस पूरे क्षेत्र पे जो है वह मुहम्मद गोरी का कब्जा हो जाता है जब वह तराइन के द्वितीय युद्ध में जीत जाता है। तो उसके बाद में ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में वह कन्नौज पे भी आक्रमण करता है। कन्नौज का शासक ही था जयचंद, जिस जयचंद ने पृथ्वीराज चौहान के भेद को बताया था मुहम्मद गोरी से कि कैसे पृथ्वीराज चौहान को हराया जा सकता है। अंत में जो है ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में मुहम्मद गोरी उस जयचंद को भी नहीं छोड़ता है और कन्नौज जो उसका राज्य क्षेत्र हुआ करता था उस पर अधिकार कर लेता है और जयचंद की हत्या हो जाती है। उसके बाद में जो है कन्नौज को जीतते हुए मुहम्मद गोरी बनारस तक पहुंचता है और बनारस तक के क्षेत्रों पर अपना अधिकार कर लेता है। वो बनारस में बड़ी संख्या में मंदिरों और मूर्तियों को क्षति पहुंचाता है। इसके बाद जो है मुहम्मद गोरी यहीं पे रुक जाता है और इसके बाद जो उसका साम्राज्य विस्तार जो है भारत में, वह उसके दो सबसे जो प्रिय सैनिक थे, एक कुतुबुद्दीन ऐबक और दूसरा बख्तियार खिलजी, यह उसका साम्राज्य विस्तार करते हैं। बख्तियार खिलजी जो है वो बिहार, बंगाल और वर्तमान में जो कुछ बांग्लादेश का हिस्सा है वहां तक जो है वो गोरी साम्राज्य का विस्तार करता है। यहाँ पे जो मानचित्र देख रहे हैं आप, तो अफगानिस्तान में एक छोटा सा गोर प्रांत हुआ करता था, वहां से लेकर के यहाँ पे देखेंगे तो पूरा ये अफगानिस्तान, वर्तमान का पाकिस्तान, भारत, यहाँ भारत में यहाँ पे देखेंगे तो राजस्थान, यूपी, दिल्ली, हरियाणा, यूपी, बिहार, बंगाल और वर्तमान का बांग्लादेश, इन सब क्षेत्रों पे जो है वह मुहम्मद गोरी का साम्राज्य का विस्तार यहाँ तक हो जाता है। ठीक है, एक छोटा सा अफगानिस्तान में कभी गोर प्रांत हुआ करता था, वहीं तक शासक हुआ करता था गोरी साम्राज्य का, उससे जो है मुहम्मद गोरी उतने से जो है इतने बड़े क्षेत्रों पे अपना अधिकार जमा लेता है।
इसके बाद में जो है मुहम्मद गोरी के भाई गियासुद्दीन गोरी की मृत्यु 1203 ईस्वी में हो जाती है, क्योंकि वो लंबी लंबे समय से वो बीमारी से गुजर रहा था, तो 1203 ईस्वी में उसकी मृत्यु हो जाती है। 1203 ईस्वी में ही मुहम्मद गोरी जो है सुल्तान बनता है। ये अब तक जो है मुहम्मद गोरी सुल्तान नहीं था, अब तक मुहम्मद गोरी का बड़ा भाई गियासुद्दीन गोरी सुल्तान था, लेकिन 1203 ईस्वी में जब उसकी मृत्यु हो जाती है तब मुहम्मद गोरी सुल्तान बनता है। उसके बाद जो है सुल्तान बनने के बाद 1204 ईस्वी में मुहम्मद गोरी एक बार फिर से खोरासान प्रांत पे, यहाँ पे जो क्षेत्र देख रहे हैं यही खोरासान प्रांत है, तो इस खोरासान प्रांत पे एक बार फिर से कब्जा जमाने के लिए इस तरफ जो है अपने साम्राज्य का विस्तार करने के लिए आक्रमण करता है। लेकिन फिर से जो है ख्वारिज्म शाह, जो ख्वारिज्म साम्राज्य का जो यहाँ पे संस्थापक था यहाँ पे ईरान में, उसके बीच युद्ध होता है और इसमें फिर से जो है ख्वारिज्म शाह युद्ध जीत जाता है और मुहम्मद गोरी फिर से यहाँ पे हार जाता है। उसके बाद में 1205 ईस्वी में मुहम्मद गोरी जो है अपना आखिरी अभियान करता है खोखर जनजाति के खिलाफ। यहाँ पे देखेंगे तो ये जो क्षेत्र है यहीं पे हुआ करते थे खोखर जनजाति। यह मूलतः जो है हिंदू मानी जाती है खोखर जनजाति। और यह क्या करती थी कि जितने लोगों को इस्लाम में कन्वर्जन कराया था महमूद गजनी ने और मुहम्मद गोरी ने, उनको जो है ये चुन चुन के पकड़ पकड़ के मार रही थी। तो इसलिए इस खोखर जनजाति के इस विद्रोह को दबाने के लिए मुहम्मद गोरी 1205 ईस्वी में फिर से भारत आता है और झेलम और चेनाब नदी यहीं पे बहती है, झेलम और चेनाब नदी, इसी के तट पे जो है युद्ध होता है मुहम्मद गोरी की सेना और खोखर जनजाति के बीच। इसमें मुहम्मद गोरी की जीत होती है। इस युद्ध में जो है सबसे ज़्यादा जो अहम भूमिका निभाता है और सबसे जो बहादुरी से लड़ता है वह लड़ता है इल्तुतमिश, जिसके बारे में हम लोग आगे जानेंगे। उसकी बायोग्राफी को मैं अलग से कवर कर दूंगा, इल्तुतमिश की बायोग्राफी है। तो इसमें जो है काफ़ी बहादुरी से लड़ता है इल्तुतमिश और इससे जो है मुहम्मद गोरी काफ़ी उसकी बहादुरी से खुश होता है और इसे काफ़ी उच्च पद पे जो है इल्तुतमिश को नियुक्त करता है। 1206 ईस्वी में मुहम्मद गोरी जो है खोखर जनजाति का विद्रोह दबाने के बाद में वापस लौट रहा था गजनी, लेकिन जब वो विश्राम करने के लिए रास्ते में वह धमिया गांव पड़ता है, एक वर्तमान में वो सुहावा पाकिस्तान है, पाकिस्तान में पड़ता है सुहावा टाउन, वहीं पे एक धमिया गांव पड़ता है, उसी में विश्राम करने के लिए वह रुकता है। और 15 मार्च 1206 ईस्वी को संध्या के समय जब मुहम्मद गोरी जो है वो कहा जाता है कि वह उस टाइम में जो है वह प्रार्थना कर रहा था, नमाज पढ़ रहा था, उसी दौरान जो है इसकी हत्या कर दी जाती है। अब इसकी हत्या किसने की, इसके पक्ष में भी अलग अलग मत है। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि खोखर जनजाति के द्वारा इसकी हत्या कर दी गई मुहम्मद गोरी की। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि ख्वारिज्म शाह ने इसकी हत्या करवा दी, जो ईरान का शासक हुआ करता था। और कुछ इतिहासकारों का मानना है कि पृथ्वीराज चौहान को यह पकड़ कर ले गया हुआ था और पृथ्वीराज चौहान के द्वारा जो इसकी हत्या कर दी जाती है, शब्द भेदी बाण वाला जो किस्सा है उसके द्वारा जो है, इसके आप लोगों ने अगर पृथ्वीराज चौहान की जो मूवी हाल ही में कुछ दिन पहले आई थी अगर देखे होंगे तो उसमें यह सीन दिखाया गया है। तो पृथ्वीराज चौहान के द्वारा इसकी हत्या कर दी जाती है। तो इस तरह से जो है इतिहासकारों का अलग अलग मत है, लेकिन जो उसमें सबसे प्रमाणिक मत माना जाता है वह यही माना जाता है कि इसकी हत्या, मुहम्मद गोरी की हत्या ख्वारिज्म शाह के द्वारा करवा दी गई है। ठीक है, तो यह था मुहम्मद गोरी की जीवनी। हम लोग मिलेंगे किसी और लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्कार।